चला, total attempt कितनी थी, पहले को बने के लिए कितने बेज हैं ता 6 बेज, अगले को भी 6 बेज, अगले को भी 6 बेज, अगले को भी 6 बेज, तो कितना हो गया 6 की पार 4-1, ये बेज आज जो चलेगा topic, वो चलेगा 7.6 का, 7.4 का equation रहे हैं 19, उसके इलावा तो सारे हो गए है, 7.6 का topic चलेगा, line arrangement हमने बहुत कर दिया, circular, circle में बैटना है, तो कुछ बाते ही सीखने वाली है, और एक concept होता है, garland, garland का, उसमें भी हम चलते हैं, garland और circular arrangement, circular arrangement के अंदर ही एक हो राता है, garland, थोड़ा सा फरक होता है, अगर समझाते हैं, कोशन तो नहीं है, इसका हुखमें पर मैं चलू करा देता हूँ, circular arrangement है, मैं circular arrangement में शुरू करने से पहले एक बात पूछनू, फिर मैं start करूँगा circular arrangement, circular arrangement, arrangement, मालो आप जिस स्कूल में पढ़ते हो, किसी भी स्कूल में, आप तो 11 में हो, पिससार 10 में थे, आप को किसी स्कूल में टीचर ने बोल दिया, जाओ, फिफ्ट क्लास, फिफ्ट B, फिफ्ट में तीन सेक्शन आपके स्कूल में असा मान लो, दोबारा बोल रहा हूँ, आप टेंथ में थे या इस सार प्लस वन में तो भी गे नहीं हो स्कूल में, जब जाओगे कल को मान ल बचचे कलास में बेटे होें, जाओ, बैटे होएं, जिससी बैंच में बैटे होते हैं, वह ए सकूल में टीचर ने बोल रहा हूँ, इतना बोल दिया, तो आप फिफ्ट B में गे, आप ने बोला आईश मैं न, आप बोले होगी, बुला ला लेंगे, कैसे बुला लोगे? बताओ आप अगर सामने होते तो पूछता आप फिफ्ट क्लास में चलेगे मान लो तो आपने बुला रोईट चलो मैडम ने बुलाया आपको एसर ने बुलाया तो मान लो उसक्लास में पांच रोईट होते हैं तो किसको ले के आता है पंचों को ले आता है तो आज Bonus मानों साथ रोई तो तें तो किसको बुला कि लाट तो इसे तुम लाओगे कि नी पता नी एख बच्च है उस स्कार्स के इस नाम कि दो वच्चे सो बच्चे है बच्च uto हमें क्या पता उस क्लाश में तो हम बात कर रहे हैं कि आज हम नहीं अभी से पहले जो टॉपिक पढ़ा था, वो लाइन अरेंजमेंट पढ़ा था और आज जो हम पढ़ रहे हैं, वो क्या पढ़ रहे हैं? सर्कुलर अरेंजमेंट उस चीज़ को हम समयने कोषिश कर रहे हैं, देखो क्या फरक है दो क्लास फिफ्ट में से मैंने बोला एक बच्चे को लियाओ जिसका नाम रोहित है तो क्या आप बुला लाओगे रोईट को रोईट बुलाने के लिए जाओगे तो सही मान लो आप उस क्लास में आप फिफ्ट क्लास में चलेगे रोईट को बुलाया मान लो रोईट को अबाद दी पर रोईट कितने तो उस क्लास में छे थे चे रोई आपके पीछे पीछे चल पड़े, सर ने तो यार मैंडम में कहा था, एक रोईद को बलाके लावे, छे के छे लियाए, मालो दस बच्चे थे रोईद, दस के दस आपके आपके पीछे होगे, इसको नज लेके जाओगे, एक स्कूल में से, तो क्या था आपके पास, उसमें क्या कंसिप्ट लगा सकते थे, तो आप फिर टीचर के पास गे, आप बोलोगे, सर मैंने तो रोईद को बाजमाई थे, यहां तो छे खड़े होगे हैं, दस खड़े होगे हैं, बताओ मैं किसको लेके आओ, तो बोलेगा, रोईद शर्मा को लियाओ, रोईद शर्मा वाई मारे तीन आगे, अब बताओ किसको लेके आओगे, तो ऐसा नहीं होता, तो वो यह बोलेगा, जाओ क्लास में जाओगे, सुचना चला, फर्स्ट रो में, वाद लाईने तो बनी होती है क्लास में, पहले बेंच लगा है, फिर दूसरा फिर तीसरा, मालो उसने बोल दिया, जाओ, क्लास में जाओ, फर्स्ट रो में, पहली रो में चले जाना, नाप रोईत पैठा नां है लाष्ट में लड़का पैठा उसको लिए लाना तो आप क्या आग जाओ गे पहली लो मेशर में आंट गे फर्स्ट आटा भी जो भी इस मैझम ने बुलाया चलोगी वो कहता है उसके साथ या थर्ड बेंच पिर चलेगे चलेगे मैं यह गहना चाहता हूँ जब एक लाइन में बैठे हैं या प्रेयर में या क्लास में अगर मुझे किसी बच्चे को बुलाना है मुझे उसका नाम नहीं याद आ रहा तो मैं उसकी पुजीशन से भी उसको रिको करनाइस कर लूँग खाआ के लिया तो आप क्या जाओगे फर्स्त रुम में जाओगे या तो फिशी नम्हें पछे Can मैं बोल दूगा जाओ रोईद को बुला लाओ वह प्रॉब्लम यहां पे भी है रोईद पांच खड़े होगे अगर मुझे नाम पता मैं नहीं पता मैं नहीं जानता उस कि आसे की बयुदी यहीं प्रॉग मताल करे करें नहीं सब्सक्राइबा बीबुद्ध्य पहन को नोगी कियो नहीं बुह पूछनेफर्ट वालएं था कि社 इननटी इसपर्वापोiousक्ष क्या आपता बच्चे का नाम ही पेला बच्चा हो तुमने बोला पेला बच्चा बच्चा खड़ा हो कि मेरा नाम ही पेला बच्चा है ऐसा भी होता है नाम ही हो गया पेला बच्चा है इसा थोड़ी ना होता है सुचो जराब intermanent सरे फस्ट सारे लास्ट मैं उन्होंगno last बच्चे को बला लाओ कौन सा last सारी last है मैं बहुनगा second last को बला लाओ सारी second last है मतलब circular arrangement में position ने होती तो मतलब circular arrangement में position नहीं होती है position समझते हो first position second third fourth last second last third last fourth last fifth last positions होती है जिसके कान हम बच्चे को रिकोगनाइज कर सकते हैं, जिसकान हम किसी भी चीज को, बच्चे को नहीं, किसी भी चीज को रिकोगनाइज कर सकते हैं, बच्चे तो मैंने एक ग्जामपल दिये, पर सर्कुलर जब सर्कुलर में कोई चीज लगी हुई हो, तो कोई फस्त नी होता तब हम करेंगे कैसे उससे पर एक नोट लिखूा दो सबसे पहला नो पोजिशन लाइन अर्शन के अंदर किया होथταी है तो पहली बात किसा असरी नोट है सबसे पहला नोट जो लाइन अर्येंज्मेंट होती है है कि पोजिशन या प्लेसीज, प्लेसीज भी कुछ बच्चे समझ देगे, कि अधर राइमने पॉजिशन होती है, फर्स हें थर्ड, फर्ड, लाज हें लाज होती है, कि अधर प्लेसीज होती है, बट, सर्कुलर अर्एमन, जो सर्कुलर बच्चे होती है, डूनाट है, एनी पॉजिशन, सारे फर्स, सारे लाज, नहीं होता सकते हैं, प्लेसीज, दूसीज़ भाव, इन चाएं, लाइन अरेजमेंट दिखावा या नाइनमेंट है, पॉजिशन, फर्स पॉजिशन ता मजब यह होती है, फर्स नहीं होता है, फिर अब बुलाना तो क्या करें, अब तो दिक्यत आजएगी, अब बताओ कैसे बुलाएंगी, इस बच्चा बताने वाला हुती ह सरकल में जब बैठेए लाइम की चिंता नहीं में तो मैं बुला लोगा मैं नहीं भी जानता सुर्विज नुगा रिखिंप उप रायक्त बेरा जाने बुला लोंगा इस जब यह कहते हुए कि कहते हो सप्युन के पूजिशन के इस बच्चे को लाईंगे क्या दो है क्या प् क्या कर गोग को सब्सक्राइब हुआ क्या करूँगा इस्पे फिरूचे-पया कर लग बच्चे पथे वए फिर दिक्क्त नहीं क्यों जितने हुए यह कौन उतने ही फैक्टॉलियल प्रक्रीज में एक पिर टीर योगे है टीन कशोंसे चलो जब अलब होंगे तो हम उस पर क्या करते हैं हम मैं उस बच्चे को गौंगा देख ज़रा वो रेड शट वाला बच्चा दो यह दिख रहे हैं मालो सारे एकी उनिफोर्म क्यों होंगे सारे एकी जैसे उनिफोर्म में पाई होंगी तो मैं गौँगा दिखो कोई उस पूरे सरक्र में से किसी को जानता है हो क्या मैं सुमित को जानता हूं मैं बिग अंगर ठीक है नीज समझ में आई चिक चलो ठीक है मैं जो में बैठा होए उसमें हाइट तो होगी भी बैठने भी तो है हाइट होगी तो मैं ब्चा जो बड़ा सा दिख रहा है बच्ळा या वो दिखो जो क्या करेंगे किसी एकको रिको कराने कोशश इस करूँआ है जब मुझे दूर से सपने में इन चाकर्माइक बोला यह नहीं बेफिर सब्सक्राइब है फार कॉल इक लाक्षर्व को अ데क गॉल पार तो तम मैं क्या करूंगा उस बच्चे को मैं क्या कौंगा उसको किसी एक को मैं उसको रिकोगनाइस करने कोशिश करूंगा या वो खुद कर ले या मैं करूंगा मैं गोँगा ज़रा एक ऐसा बच्चा ढूंग जिसको तू देख के आ रहा है तो वो किसी एक बच्चे को बताएगा सर उसने टाइनी लगाई हुई थी उसने बैठनी बांदी हुई थी मैं इसको जानता हूं है मैं सुमित को जानता हूं तो कहने का मत्ब क्या हुआ जब सर् दो बचे चोड़के रोईत बेठ दो बुला लोगे मैं सबसे पहले स्यव अर्वागमें में क्या करना पड़ता है कि इकको फिख करना पड़ेगा दूसा नोट है परने नोट लिखवा दूं इन सर्कुलर अर्वेट किंशे उन पोजिषन mystery the respect to which विथ ä respect to which फोई केन रिक Это रेको गराईants, रेको गराईज समस्तै होंगे कि अधर पोजिशन सुनते हैं रो भी noot बड़ें and noot अचोटी साज ऊकाथ कोष्ड ऊकी प्न नौट भाथ है इसके अनदर, 5 से तो मटनने मेरे खंच को गरs किरें हम टों इन एंप के लिएा बार सब कामारेक को प हयो यह से खिर कर Do आपapping करना हो गिए बृता है। को जिसको फिक्स करो रूद को करने अच्छ करने का तरीक टैर क्ला पी से start होगा I sand होगा Independence तो लेटर मन करें कितने तिए एक लुए को आपने तो फिक्स कहने के मता देखका एक और आई कहा बना था यहां नहीं कि लाज़ा नहीं किछ क्या देखक्ड़ा नहीं हो बुदे किसी एक को हम फिक्स कर देते हैं जिसके सेटु हम पुजिशन को डूणने कोशिश करते हैं तो मैंने बोला भी है वो रेडशाट वाला बच्चा आप जानते हों किते हैं आपने देख लिए यहां सर मैंने देखा हुआ रेडशाट वाला है उसमें बैठा हुआ तो उससे दो छोड़ के रोइद को बुला लाओ तो बुला लाोगे क्या अफ्व유 से बुला लोगे नहीं अफ्वे से बुला लोगे नहीं क्यों मालो ल debates अच्छा मेंटा दऄ ससे दो छोड leading में चोड़ो गिंए इस तरफ के दो तो एंटिक लोग में चोड़ोगे यह तो बता दू तो इसका मतलब जब आप सर्कल नेजमेंट करते तो लोग वाइज और एंटिक लोग वाइज डिरेक्शन भी मेंटर करती है अब मैं तुम्हें बोलो जाओ रेडशाट वाला बच्चा देखा है उससे दो लोग में चोड कर से दो लोग में चोड़ोगे चोड़ोगे जाता है तो कय prefer सब्सक्रीक वाइज में या किसी ब्री अश्रोडा मैं भी सब्सक्रें आप में चोड़िखाया वैइन नुद्या शिर्दा यह थाウड़ो कशच रेंगरों कि एक दखाया रॉक्त क्या हुआ वाला दिक्र मद इसमें पुजीशन तो नहीं होती है, पर डिरेक्शन होती है, डिरेक्शन होती है, कौन सी हो, that means clockwise and anti-clockwise, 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 यह गला है, तो क्या कहता है, जब इस circle management में कहता है, तो position matter नहीं करती है, वहाँ क्या करना पड़ता है, किसी एक को fix करना पड़ता है, वो fix आप बाए नाम, by school, by कुछ भी fix करो, वो आपके अपना दिमाभी है, या जो कोई आपको रिको करना इस खाने कोशिच करेगा, उसको fix करना अब उसके set to, तुम किसी दूसरे की position को recognize कर सकते हो, पर direction को ज्यान में रिखते हुए, क्या मतलब किसी एक को fix कर दो, red shirt वाले को fix कर दिया, तीन छोड के रोइद बठा है, सर कहाँ पे cloak, anti-cloak, बोलना पड़ेगा cloak में, cloak में 3 छोड दो रोइद बठा है, 4 anti-cloak छोड दो Smith बठा है, 6 anti-cloak छोड दो राम बठा है, तो इसका मतलब उनकी position का सारा लिखा जोखा तुमें करना पड़ेगा, यह मतलब के है, 3, पहला result है, उसके बाद 2 note दुबारा आएंगे, पहले पहले आके result आएगा, छोथा result, पहले result ही है, and different things are arranged in a line, line में बठाने थे, और अब circle में बठाने है, अभी note हो राने है, पहला result शुरू हो गया, पहले result कराना पड़ेगा, तो नोटी समझ में आएगा, and different things, first में first है, different का मतलब समझते हो, things are, arrange करने, in a line में, तो कितने ways हैं, and factorial ways था, पर दूसरी बात है, and different things are, arrange करने है, इन a circle में जिसकी बाद अभी एक करना चाहाँ है, तो circle में अगर मुझे चार बच्चो को arrange करना है, तो चार factorial नहीं होगा, सोचना कोई बता सकता है, कितना होगा, सोचो, जब line में मुझे चार बच्चो को arrange करना है, inner line में, कितने होगे, 24 तरीके तरे याद करो, कौन से, a, b, c, d, a, b, d, c, a, d, c, d, c, d, c, d, c, d, c, d, d, c, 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 d, d, c, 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 d, c बूपने पर बूपने बता दे दो फो इफ्रेंट को संसे एक भी सी और अरेंज करने इन्हें लाइन नर्म कर दिया अब किसमें करना चाहते हो सब्त कर नहीं है तो कितने वे से कराओगे यह देखे अभी मैंने क्या बोला है चार बचचे rocky है दस बच्च माटेए तो सो बच्चे सिछ डूंडोगे किसी क्या करोगे एक जिसचों बंकि सारी पॉजिशन क्या करोगे किलोग एट डिख गूंते रोगी तोकिसी अगर एको fix करोगे तो मतलब क्या फिक्स करने के तरिक्य कितने होते हैं वन तो टोटल बच्चे कितने हैं चार गुमेंगे कितने इसमें गुमेंगे शफल कितने करेंगे बदाओ चार में शफल कितने करेंगे लाइन में चारो लाइन में तो चारो शफल करेंगे सोचो तो कितना अंसर रहेगा और इसमें कितने शुफल करेंगे, चारो शुफल कर रूँगे। इन kup मिखेंगे तो पाकि रैक इतने के वह सुआ किप 的 आठ हिड़ राप तु यहां पर पे कितने शूफल करेंगे बताओगे। क्यों 1 बताओगे यह con कि उस्टिक्स के लिए जिसने शफलिंग में नहीं आना को तो बैठ आप नहीं जगा रेडशाट वाला उसके विसे बागी सारे दो तरव आप जितने मज़ीं कमा जैसे चार वे चार बच्चों को बढ़ाने कर इतने दिक्वें बताओ चुवेस कब लाइन में कितने दिक्वें चुवेस समझते हो सामने नहीं हो ना कोई बार नहीं समझे लोगे बोर्ड पे भी चौवेस और मिज़े सप्ट्रें उठाना बता कितने दिक्योंगे चेवेस तुमको इसको चुवेस के चे कैसे चो लो बना लेते हैं आज हो एमान दिया मान लो आख बता वर किसको फिक्स करना चाहते हैं से को अब बी को सी को घका अब यह तो आपको किसी को को सबैटे हो अनम को जो किसको करना तो यह कर दिया फिक्स कर ले भाई तु बीघो और न अर्नंघ को कर ले है रेखिस कर ले एक स्थिए को फिक्स करने अधिसक्त शर्ट रना है किसी को बीको कर लो तो जरूरीर नहीं को किसी भी एक को fix करना है एक तरीका ही हो गया सोचना fix का मदर्स बस्ते ओ उसको हिलाना नहीं है उसको rotation में लेके नहीं जाना उसको shuffling में गुवाना नहीं है जैसे इसमें कौन गूम रहा है बताओ एक अपनी जगह था था बाकी गूम रहे हैं यहां जैसे 24 तरिक्षी गिनाए थे मैंने 1,2,3,4 सर इसके तो तरिक्षी गिनादों तो गिना रहे हैं A, B, C, D एक वे हैं A, B, C, D एक वे हैं अब रुचाए A, B, C, D A, C, D, B, D जगा कर में अभी A, C D, B A, B, B, C अभी रुचाए के दिवा लिखता हूँ A, D, C, D छेदे इनके लावब कोई तरिक्षा नहीं नहीं अगर रुचाए नोट कर लो फिए मैं रुचाए यह तो बतर ही है, 24 तरिक्षा है इससे यह दर छे तरिक्षा है, यहाँ बनारा हो दुबारा से पहला दिखा है A, FIX क्याँ मैंने, इस समय एक अपने दिमाग में B है, यह नहीं फिक्स करना है, एक दिक्षा है, यह A है, B है, D है, C है, दूसर दिक्षा है फिर A है, C है, B है, D है, तीसा दिक्षा है A है, C है, D है, B है, दूसर दिक्षा है A है, C, D है, B है, C है, चुथा दिक्षा है A है, B है, C है, B है इसके इलावा कोई दिक्षा है इसके इलावा दो बताओ मेरे इसाब से इन चार को रेंज करने के यही छे द्रिक्षे को इनके इलावा दो बताओ, साइड पर लिख देता हूँ अब मान ने बच्चा मुझे बोलता है, सामने तो बच्चे कहीं बोल देते हैं मैंने का यह छे तरिक्षा है इसके लावा कोई तरिक्का नहीं है आप बोलो के है सर, मैं लुआ बोलो सर एक को यहा Assist, एक को यहाँ ले लो, ब बटाओ यह का है सर छे so is घ्रुड़के Now कोई बात हम कोई बच्चा मुझे बोलता सर ऐसे इहुनिन्हें लेसकते कोई बोलता है मैं ए यहां रखनुँ पी रखनु गिया रखनुथ सी यहां रखनु ओ ट्रे साथमा तरीका आथमा टरीका उनोमा टरीका अगकर नो के श्रह आप शे बोलो मैंने मूला कि कि इतने अंसर आएगा इसका फोर माइनस van fez postoria 3 त!".प्तोरियंगे मैंने आप अब बोलता है इसको पढ़ना बताओ यह पढ़के बताओ जैसे यह पढ़ते हो पहले यह आएगा बी आएगा अब इसको पढ़ना बताओ कैसे पढ़ोगे बताओ एक क्लोग में कौन है फिर एक एंटी क्लोग में कौन है इसी तो पढ़ोगे एक क्लोग में बताओ कौन है बई एक क्लोग में बताओ कौन है इसमें एक क्लोग में बी आंटी क्लोग में क्या दोनों पॉचिशन सेम है क्यों सेम क्यों है बताोंगे हैं तो सारी छे पिच्छन लग है ठीक हैक डी है अब समनो में कैसे पढ़ाता है एक क्लोक में अğरणρά आप कैसे पढ़ोगे वी कैसे क्लोक में यूब यापने B को fix किया, जो C के cloak, anti-gloak fix करें, वहापकी मर्जी, आम मैंने दिखो, एक को hila दिया, कोई पाद नहीं हिला दिया, मुझे सब्ण यह बताओ, A के cloak में कौन है, A के cloak में कौन है, कि देखो, है ही नहीं कोई, A के cloak में कौन है, बताओ? यार एक एक क्लॉग में बोलो एक एक क्लॉग में कौन है बताओ सी है बताओ और एंडी क्लॉग में कौन है बताओ डी कैसी तो पिजिशनेंट में से सोचना यह और यह सेम है आपको अलग लग रही है यह चटी तीसी पिजिशन है सात्वी नहीं यह तीसरी पॉजिशन है, साथ भी नहीं है, क्यों? क्योंकि आपने सिर्फ क्या देखा है, कोई बच्चा है सामने से ऐसे देख रहा है, फोकस करके मान लो, एक सेकल में ग्राउंड में बैठ रही है, सोचो, एक अब ग्राउंड में सोचो, तो बोर्ड पे है ना, बोर्ड ज इसे बच्चे बैठी होने, तो मेरे को यह पहले दिख रहा है, एक बच्चा इधर से देख ले, एक बंदा इधर से देख ले, उसको यह व्राउंड पहले दिखेगा सोचो, नहीं समझते है, मैं बड़ी एक सिंपल सी बास समझता था जब यहाँ पे होते थे, यहाँ नही मालो मेरे सामने अब फोन पर कैसे दिखाऊ आपको एक उच्छा बटाए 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 तो पहले मुझे कौन दिखेगा, A दिखेगा ना, कौन दिखेगा पहले, C फिर, B फिर A, दुबारा सुन लो, मैंने यह कहता हूँ, जब सामनी ओते हैं, मैं तीन बच्चे सामनी बढ़ाता हूँ, बागे कहता हूँ, बैठ जटते हैं मेरे पास क्लास में, मैं इदर से आता ह मैं इदर से आता हूँ, मैं दिखाता हूँ, यह रोई सुमित राम बैठा है, ABC बैठे हूए, फिर दर से बैठता हूँ, इदर आते हैं, C, B, A, बैठे हूए, तो मैं क्या कहता हूँ आपको, यह जो तीन बच्चे बैठे हैं, एक अरेमेंट होगी ABC, दूसरी अरेमेंट क् C बैठे हैं, बताओ कितनी अरेमेंट होती हैं आपके हिसाब से, कुछ बच्चे दो बो रहे हैं, अगर आप समझो, मैं क्लास के अंदर हूँ, दो होगी, एक बच्चे का जवाब आए, दो हैं, दो हैं, अब आप चलो, जो दो लिखरा, जो यह लिखरा, अपने मन में इदर हो, कॉपी में लिख लो, मैं इदर से आया, यह बटा दा दा A, यह बटा दा B, यह बटा दा C, ना A ने, B के विसर टू, क्या पोजिशन को चेंज किया, क्या शफल हुआ, यह समझा रहे हूँ, मैं बहु रहा हूँ कि A, B, C अपनी जगा बे बैठे थे क्लास में, मै क्या आप किसी दो ने पूरी क्लास के विसर टू, मैं इदर से एंटर किया, तो A, B, C, एक पुजिशन, मैं इदर से एंटर करूं, तो C, A, B, आपने बोला यह दो पुजिशन, मीनल ने बोला, इसने बोला दो-दो पुजिशन, अब आप सोचो, बच्चे बैठे वे तीन, बाकि सारी क्लास बैठे थी पीछे, अब उनके नजरिये में कितनी पुजिशन है, यह बताओ, मेरे नजरिये को आप छोड़ दो, मालों उनके पीछे भी एक बच्चा बैठा हुआ है, पिछले मैच पे, उनके इसाब सिर्वों कितनी पुजिशन में बैठे हुआ है, यह इसे की मेरे की आपके मीच, अठीक मेरे कि यह बेठे हुआ है, को का ही और और दूसरी मेरे कि यह बीचिस लिया, यह बताओ, की का भी अपनी पुजिशन को चोडे आप C उसकी जगा आ लिगा, ये दूसी एरिमेंट है इन में क्या फर्रक है कि B और C ने आपस में क्या किया है पूसिशन को इंटरचेंज किया है जिसको अम शफ्लिंग बोलते हैं जब तक कोई शफ्लिंग नहीं करेगा तो तो अपनी जास बैट रहेंगे नो truths तीन बच्चे आज बैठे हैं मालो जैसे कंब भी बयसे पडसन व्यसे एसी बैठे हäreं परश जाँ गढ़े हैं तो वेढ़लो कितनी पूजिशनों बैठे हैं वेजिये थोड़ी ना कब आप position को change करोगे किसे आज बच्चे बैटे ABC कल को आए पहले B बैट जे फिर C बैट जे फिर A बैट जे परसों आए तो पहले C बैट जे फिर B बैट जे फिर A बैट जे बिरा मतब क्या हुआ उन position को with respect to पूरी class के change करें तो वो तो मैं घूमा हूँ मैंनी rotation हुई मैं कभी इदर से enter कर रहा हूँ तो मुझे ABC दिख रहे हैं मैं इदर से enter कर रहा हूँ तो CA भी दिख रहे हैं पर वो आपस में तो shuffle नहीं किया हूँने पूरी class के विसट्टू तो उनकी एकी position है सोच लो वो तो अपनी जगा से change ही नहीं हुए तो इदर नहीं लाओंगा ब्ल्यू इदर नहीं जाएगा shuffle नहीं करूँगा तब तक अलग position कैसे आप गिनोगे आप यहां सामने बैठे हो भी फोन पे मेरे पास या वीडियो में आप बताओ यह कितनी position मैं अभी आप से पूछ रहता हूँ आप बलोगे सार ब्ल्यू रेड ब्लैक एक position ब्लैक रेड ब्ल्यू दो position ऐसे पढ़ोगे क्या उसे क्या होगा जब तक कोई अपनी position को छोड़ेगा नहीं उसकी जगा कोई और आएगा नहीं अब यह दूसरी position है सोच लो यह कितनी position अभी तख आपके आइए क्यों ? जाभी यहां से पढ़ो जाभी यहां से पढ़ो क्या पढ़ोगे रिदाओ ? ब्ल्यू, रेड, ब्लैक मैं यहाः चेंज कर दो तो रेड, ब्लैक, ब्ल्यू बीच में आदे दो तो रेड, ब्ल्यू, ब्लैक मैं इदर से आज हूँ तो मैंने को दिख रहा है A पहले B, C, D, मैं उदर से आज हूँ तो मुझे पहले D दिख जएगा फिर C, B, A, मैं सामने से देखो मतलब मैं उस सर्कल के इदर गूमता रहूं तो क्या उनकी पूजिशने चेंज होती रहेंगी सोच के दर देखो चार बच्चे एक सर्कल में बैठ गें मैं उनको यहां से देखों तो ऐसे दिख रहें मुझे A, B, C थोड़ी दिखों जो ऐसे 90 डिग्री पे तो मुझे पहले B दिखेगा फिर C, फिर D, फिर A दिखेगा फिर 90 मैं मैं टोटल 180 घूम जाओ तो पहले मुझे क्यों सा दिखेग जिरूर दिखेगा पर उनकी position एक ही होगी कब उनकी position change होगी बताओ जब उनमें से कोई उठके दूसरी जगह पर आएगा दूसरा उठके उसकी जगह पर जाएगा जिसको हम बोलते है Shuffling, Shuffling जब तक नहीं होती तब तक arrangement change नहीं होती, Rotation दे लो यह पहना ऐसे हैं, थोड जब तक नहीं होती है, तो जब तक वह पर आपस में शफल नहीं होंगे तब तक तक तो वही मैंने का है, यह arrangement आपको अलग दिख ली है, यह अलग नहीं है, अपने दिमाग से घुमाना इसी वाली arrangement को आप 90 डिगरी इधर घुमा के देखो, मत इसको ऐसे घुमा लो इसको तो इसे ही बनेगी सुचने, तो घुमाने से arrangement को भी change होती है, मैं अभी note में लिखाँगो जो मेरा चोथा note है, अभी तीन note लिखवाए है, अभी लिखवाए है ने, अभी इसके बाह लिखवाँगा, मैंने पहले नहीं लिखवाए था, मैंने पहले दिखा दू तुमारे क तब मैं तुम्हें लिखाँगो, यह सातनी arrangement नहीं है, यह तीसरी है, पहले इस पर मैंटी प्रिपर हो, क्योंकि जैसे मैंने आपको दिखाया है कि ग्राउंड में चार बच्चे बैठे हो, और आप घूमते रो, तो उनकी position chain होगी, आप इदर से देख रो, यह घूमते रो पढ़ना A से है, तो घूमते हैं, क्जिक आपने A को fix किया है, जिसको जो fix कर रहे है, यह क्लोग में, कितना है क्लोग में, c एंनकी लोमते बताओ कितना है, d ती, बताओ कौंसी position होगी, nاي, kwns लिए, यह तीसरी है सोच जार रहे, यह तीसरी है, ढमने थखो घूमाया है, गुमाना मतल्टेशन देना च्रह विया, अब जख सक Soult रोटेशन मतल्टेने से गुमाने से गुमादू च्टाब मैंक होटी कब ओरेशन चेंग होती है लोetus को कोhen को अखनी को खावी कोई सह रि reflection कि 不好 लोसा आप एक को गारिवए को जान एक वाई क्या जान आप चितना मर्जी कुमालो, आप उलसर में ऐसे लिखा दूँ, A, B, C, D, बड़ी क्लासित में, तो कुमालो तो हमें क्या दिक्कत है, A के क्लोग में देखो कौन है, B, एंटी क्लोग में कौन है, A के क्लोग में, P, एंटी क्लोग में, D, ये रहा, तो ये पहली पिशिशन क्लोग में देखो, ये उसी पूजिशन को रिप्रेजेंट करेंगे, तो इसमें अलग नहीं होता, तो मेरा नोट जो है, वो देखने है, ये चोथी पूजिशन है, अगर आपको अभी भी कोई लगती है, तो कॉपी पे बनाओ, और मुझे यहाँ वटसेप कर दो, तो वैस शफलिं, या आइवनित, डो नोट इस्वड़ेजमेट, अरेजमेंट को कोई फेरह नी टालता, और को फरकता है, कोई लेजमेंट को फरकता है, रोटेशन, रोटेशन का मतल Gmail क्लूजते हो घूमाना, आपकी घुमने से, या, टेबल की से, घूमाने से अर्रेजमेंट को को अब गुमा लो तो से तुम्हारी पूशन तो ना चेंज ओई कुमाने से सब्सक्राइब के तुम्हारे पास भी आएसे नहीं होता कभी कई तुम्हे याद है जैसे मर्जी आप अपने आपको मैंटिक पे दो डिशन डू नौट इफेक्ट का यह बट जो शफ्णिंग होगा शफल करना शफ्णिंग समझते हैं और एफट अन्यूं इससे अर्यमेंट पांट होनी शुरूत जब आप इसको shuffle करोगे ना तो यहां shuffle है देखो इधर आओ यहां एए था, क्लोग में B, एंटिक्लोग में C, तो मैंने B को shuffle करागे इधर बिठा दिया, D को इधर बिठा दिया, सुचो जब आप इधर बिठाओंगा, D को इधर बिठाओंगा, तो दूसरी होगा, कैसे यह पहला चटा यही है सक्चो मैंने B को अठाए यहां लगा दिया, D को ठाए यहां लगा दिया, देखो यह अलग रिंगमेंट है, मैंने क्याया किया इसमें, B को इपनी जगा बैठा रहें दिया, पर इन दोनों की पूज़न को चेंज कर दिया सी ओटी को चेंज क्या लिए दूसरी रग्यमंट थी तो इसमें क्या होगा सी इधर गया दिद्र गया तो इह क्या हो एफ पर इंफ्सक्राइशन से कभी नियू होता है जिता मईंज्री यह खूंगते हो चार नोट हो के अब आफिक जब है इतना तो कोई डिटेल में समझाता भी थी तो मैंने चार समझा दिये ठीक है पांच वा नोट अभी लाएगा पर पहले इंपे चार पे तीन चार कोशन करना है बाकी वो यह रिपीटिशन होगा नीचे उतनी फैक्टोल से डिवाइड होगा बाकी सब गोई है बस सिर्फ किसी एक को कम करना होता है क्यों कम करना होता है समझा तो ठीक है 7 M-1 वे समझ ऐसक arrogance 5 और ना स्रूंटा जिए एक व्याफिक्स चार बच्वाड़क जो सर आजे 20 इधर आगे डी सी साहरा साथ निमाने सी इसा करने करना है कितना कि अधर एक सउसी डिग्री से गुमादो तो यह पॉब्सक्राइए पर उसको पहला गोप्षान, इतने भी होते हैं। इन हाव मने वेस एट्सुन बेरेंगे इन लाइबें। इन लाइन, कितने मेंसे करोगे एट्सुन अलगी होते हैं। दूसरा, क्याता है, इन में लाइन, सर्कल में। 8-1 वेक्टोर्य, 7 वेक्टोर्य, दूसराइब दूसराइब फिन नुम्र वेजर, 5 men, 4 women be sitting on the round table 5 men or 4 women sit on the round table, condition with you, दूसराइब 5 men, 4 women sit on the ground, so that not 2 women sit on the ground, so that not 2 women sit on the ground, so that not 2 women sit on the ground, so that not 2 women sit on the ground, so that not 2 women sit on the ground, so that not 2 women sit on the ground, so that not 2 women sit on the ground, so that not 2 women sit on the ground, so that not 2 women sit on the ground, so that not 2 women sit on the ground, so that not 2 women sit on the ground, so that not 2 women sit on the ground, so that not 2 women sit on the ground, so that not 2 women sit on the ground, so that not 2 women sit on the ground, so that not 2 women sit on the ground, so that not 2 women sit on the ground, so that not 2 women sit on the ground, so that not 2 women sit on the ground, so that not 2 women sit on the ground, so that not 2 women sit on the ground, so that not यही बात है, लाइन वाला मैं अपनी तफ से करा लगता हूँ, पहला दूसरा कुछ नहीं, लाइन में बठाना है, लाइन में, कैसे बठाओ के बताओ, पहले आदियों को बठा लो, सरकुल में बठाना है, तो कैसे बठाओ ले, सरकुल में, तो सरकुल में पहले किसको बठाओ दो, मैं को बठाओ, मैं वन, मैं टू, मैं त्री, मैं फॉर, मैं फाइन, कितने में से बठाओ के बठाओ के, और कितने में से बठाओ के यार, फाइ माइनस वन फेक्टोरियल वेसे पर आफ ब मूमेन के तई चार क्रागनेо हैं योव सर्थो क्यायों आफ जेगा है अपने जोट बंजली कितनी बंजली जियों जानीं जाननीं ऑनक्राविश में पूरने नियुको जो बंजली थी पुच्छे कंश स्ञुभी buieniello प्हेन में दो sust deal USA तो पहली वोमिन को बढ़ाने के लिए किते हैं एक, दो, तीन, चार, पाँच वेस तो कितना अंसर आजेगा अब मत कम कर दे ना फाइब वेस पेरी वोमेंट को बढ़ने के लिए तूसी वोमेंट को बढ़ने के लिए चार वेस तीसी वोमेंट को बढ़ने के लिए तीन वेस अगरी वोमेंट को बढ़ने के लिए चार दो वेस रहें सावी जमों क्यों एक कम कर दिय। दो दो बार一下 नहीं करना याइक बार इसमें कम कर चुकी हो तो इनमें भी कम करतेों नहीं 543 2.. जबह ससके investigating तर्फ भी आगए. फ़िए थारड है. बागई सारे का सब्सक्रफ हो ही होके हैं. पर थोना मुश्किल है. क्याद़ है, there are 11 cabinet mixture हैं, in how many ways that they say education and अधिकेशन एड पेंसर को देखने मिनिस्ट्र है है अधिश्राइब अधियों अधिकेशन राविट निश्ट को गटए कठ फ्टाना है के टाया इस तना जिसको एक ट्थे प्ठाना पते ही, एक सेट के अंदर बना लो, तो अगर line arrangement करनी होती है, तो circle की पहले मैंने लिख दी, line करनी होती ही, तो कैसे करते सचो line arrangement, education minister ME, और एक और minister, कौन सा है? revenue minister, को गट्थे प्ठाना का मतलब क्या हो, एक सेट के अंदर डालो, किसको education or revenue minister को गट्थे प्ठाना का मतलब एक सेट के अंदर डालो, इजुकेशन और revenue minister को कितने रहे कि पता हो? मिनिस्टर 1, मिनिस्टर 2, मिनिस्टर 3, मिनिस्टर 4, 5, 6, सोचो कितने हो रहे हैं? 7, 8, 9, क्यों 9 टोटो 11 मिनिस्टर थे? पढ़ लोगो खोश्चें भी पढ़ लिए अगरो गुक्क मैं से, 11 टोटोटोटोटोटोटोटोटे थे, गारेंगा मिनिस्टर भाता हो कि क्या होwyn? बागी इतने रहें कि मिनिस्टर वान, मिनिस्टर टू, मिनिस्टर त्री, मिनिस्टर फूर, एक नाइन में अच्छी आती है तो कुछ है नहीं, शिक्स, सेवन, एट, नाइन, टैन, नाइन, नाइन, तब बताओ कितनी हैं में होगें, पूले इसा टेक, एक, दो, तीन, चाथ पांग, चीन, साथ, आथ, नो होगें, तैसे इसमें दस नाइन, दस में दस नहीं होगें, दस माइन से एक फेटोरिल, आपस की शबलें, तो नाइन फेटोरिल इंटू, नो फेटोरिल, सोच ज़एंगें फूर्थ प्राइम निस्टर ओफ एड कंट्रीज हैं तो कहता है कि सर्कल में बिठाने आपको लाइन मेनेजमेंट में बिठाने होते हैं तो इन दर्लों को एक सेट के अंदर बांगेते हैं किसको एजुकेशन और एमन्यू को एक गुनारते हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, शेग, साथ, आख, नो, दस, तो दस में से कम क्यों करते हो पता हैं फिक्स करने के लिए जुकू तू फ्रेटल क्यों आपस की शफलिंग जलो, प्राइम्निस्टर एट इसका और बटा इंडिया और पाकिस्तान का प्राइम्निस्टर इकटे ना पैठे हो sushi, शुच कोफित ह BC अब इंडिया को बठाने कर रिक इतने प्लेसे ऊगे स उचवा कर देना जाए बिडी और प्राइम मिस्ट्रों इससेए सहों चाल इंडिया को क्या सत्रहिक त्राइं अइद्लों के एक, दो, तीन, चार, पांथ, शे को उठाने के इतने थी क्यों कि गिए six minus one please अब बीच में रस्ते होगे एक, दो, तीन, चार, पांथ, छे तो इंडे उठाने के ले चे पाकिसान को पांच, सोच ना जो फिफ्ट है थी identical black bols है पांच में तीन black है, identical है लाइन भी हैं। पांच ब्रैड है। चार ब्रू भी हैं। बिठाना के इसमे बला, पहली बाद लाइन में। दुसी बाद सर्टर्व में। लाइन में बिठाना के बाद बूबी है। पहली का बिलाइन में किसे बिठाना है। एक जैसे इंटिकल है। अड़न का मज़त सहने हों सें। पिठाने हीतिकल है। एक्डूर तेन। पांच चेंज साथ, कल भी तो आया था, आठ, नो, दस, गैरा बार बार, ट्वैलिफ रिपीट हो रहा है। ब्लैक तीन बार, ब्लू दो बार, चार बार सबना, और पांच बार, ये ब्लाक के लिए, ये ब्लू के लिए, ये रड के लिए अब बिठाने के सरकल में, बिठाने के सरकल में क्या दिखते हैं, ब्लैक, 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 फिर क्या बठाओगे, ब्लू, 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 फिर क्या बठाओगे, रेड, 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 कितने रेड, पांच, तो कितने बठाओगे, एक, दो, ती, चार, पांच, चे साथ, आठ, नूँ, दस, गैराब बाद तो कितने से उठाओ के रखाओगे? 12, 12 में से कम कर लो नीचे मत कम करे ना, ब्लू के कितने होगे? 3 ब्लैक के कितने होगे? 3, ब्लू के 4, रैड के कितने होगे? 5 एक आर्टिकल किरा रहा हूँ, समझ आज़े तो, समझ आज़े तो, समझ नी आज़े, मुश्किल है तो फॉन पर समझ आज़े देख लोकर समझ आज़े, तहीं तो फामना याद कर लें रिजर्ट है, नहीं समझ आएगा, रिजर्ट याद कर लें कभी पूछ रहे तो याद कर लें And different things है, arrange करने, inner line में N factorial ways होता है दूसरा हमने पढ़ा भी होता है And different things है, arrange करने है Circle में, N minus one factorial यह one किसके लिए fix की ज़िए तीसरा है, N different beads है Beads बोने beads, सई सुना है beads मोती, मनके, मनके, या फ्लार है And arrange करने, inner garland में Garland समझते हो, हार को बोलते है Garland, या फिर necklace So कितने बेसे करते है N minus one factorial, upon two भी लगते है Two fitted, two ways लगते है क्यों लगते है अगर समझ आजे तो Because, not required Not, जो garland होता है या necklace होते है है, ना इदर position इन में ना तो position होती है Garland में Nor direction ना इन में direction होती है जैसे क्लोग और एंडी क्लोग बाई direction अपनी बाद की थी ना direction होती है और ना ही position होती है कैसे देखो कर समझा देतो उपाउदानों पेले फाउमला नोट को लोफी बता होती होती है बता नहीं समझ आएगा और नहीं आएगा सामने उते तो समझ आएगा जिहां से देखना Garland को पहले अपने दिवाह में डालो Garland का मतलब ही समझते हो जैसे माला होती है कोई flower की मंदिर में चड़ाती हो या कहीं चड़ाती हो या फिर कोई मोत्यों की मन के तो कहता है वो है उसकी बाद पूकर नहीं चब अपने दिमाह में रखनो माननो कोई माला है आपके पास कोई भी चार अललल करके बीर लगे हैं जैसे एक्जामपल है पर नहीं बता दो फोर डिफ्रेंट बीर्स हैं रेड, येलो, ब्लैक, ग्रीन कर भी मैंने मेंशन कर दी है आर अरेंज करने हैं इना गार्लेंड कितने वे से कराओगे पूर माइक्स वन फेक्टोरियल बाए टू थ्री फेक्टोरियल बाए टू सिक्स बाए टू त्री वेस क्यों है अब अला चलो देखते हैं पता नहीं समझेंगी कि नहीं समझेंगी नहीं समझाता तो फाउमने में लिखवा गी याद अतना कोश्चन तो नहीं है पर फाउमना लिखवा दिया नोट लिखवा गी है इससे पहले में ये चलों पहले तुम मुझे बताओ इस पहले ये सर्कुलर टेबल है शर्कल में सर्कुलर टेबल है चार फोर बीड कलर बॉल्स है माहँद रैड यालो ब्लैक ग्रीन को रेंच करने इन असर्कल में बताओगे कितने में इसे अरेंच करोगे चार बच्चे आरेंच करने हैं कितने इसे कराओगे 4-1 फेक्टोरियल 3 फेक्टोरियल 6 बेंच कौन कौन सर्के बताओगे किसी को फिक्स करना पड़ेगा रैड यालो ब्लैक ग्रीन अगरा बेज क्या होगा रैड यालो ग्रीन ब्लैक यही होगा सचो अगरा बताओ छटी सा दिखा रैड यालो ब्लैक अगरा बताओ रैड ग्रीन ब्लैक यालो अगरा रैड ब्लैक ब्लैक ग्रीन यालो फेक्टोरियल 5 ब्लैक अगरा ब्लैक यालो ग्रीन ठीक है? वह यही सिट्वेशन है यह सिट्वेशन में डालगा हूँ यह रैड आएगा मान दो यह यालो आएगा यह ग्रीन आएगा यह ब्लैक है मान दो चार बच्चे टेबल बैठे हैं आप दूसरी बॉर्ट अपी है दो क्या करोँ गा ब्लैक को ग्रीटा ब्लैक यहां से तामगा इदर रगी इदर रिव इद इदर कि णyani दूसरी बिशन होँकर की राउंड टेबल ए गॉल वला टेबल है पूरा गॉल टेबल है एभी अपर इड़ इसने यह ख्लू आप इप्छीक निह भीका है इस जी लिखाओ एंजी, चलो आपको से काखा रेड, यालो, ग्रीन, ब्लैक है, सोच रो, अब मैंने इसको उटा दिया, एक गालेंड लिलिया फूलों का आड बिये लिलिये, फूलों का आड मोतियों का आड सोचना मन के लिए हूँ, मैंने कहा कि यहाँ लिए हो है, यहाँ दिखे Wyatt यहिंद नहीं कि शच्छ सोच पूरा लीड दिखे हो था आपकी तो यहां पर क्या डाला हूं सचो ग्रीन यहां ब्लैक डाला हूं यह वला यह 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 तो पीछे से भी क्या दिखेगा, बताओ, समझ भी रहे हो, बलागी तो दिखेगा, फिर इधर कौन सा डाल हो, लास में इधर गरी, जी, जी तो समझ नहीं आता मेरा, ये रहा जी मेरा, इधर भी क्या आतों का बताओ के जी, समझ गे हो, अपने आखों में डख लो ना, आप मैं क्या करूँगा, इसको रख रहा हूं, सोचो, चल्द मीनल बता भी, मेरा यहां पर बता, ये क्या दिया हो है, पहली अरेजमेंट बता क्या है, चारो नोट पहले नोट करवाओं, तो क्या था, लाइन अरेजमेंट में क्या होती है, पूजिशन, सब अरेजमेंट अरेजमेंट को कभी रोटेशन एफेक्ट नहीं करती, कौन एफेक्ट करती है शपनी, जबते कोई शपल नहीं होता, जिसे बी जी शपल हुए थे, चलो यह आगया, चलो बता भी मीनल अगर दिख रहा है, महां से तो, बता अरेजमेंट बता, पहली आपे कौन सा रेड है, रेड के क्लोग में बता, क्लोग में, मीनल क्लोग में बता, वाई, वाई मतब यालो कहना चाहती है, क्लोग में कहा दिख रहा है, यालो, बड़ा बड़ा लिक देता हूँ, मीनल अंटी क्लोग में बता, अंटी क्लोग में, ग्रीन है, ग्रीन है, ग्रीन, और इधर मीनल बत मzar यो मेनल यहां रैड था रैंट के क्लॉट में बता मिल इाक लॉट में tofu यलो एंडि लॉब में और यहां क्ला का है यहां पर nep ना recipients यहां पर नो आ भरो मरत जीन न दिखें एस अचnatural की आशने काशना इन बता मिल आ है रहे हो एक डिखाए देन्यावाँ लिख्री यह लिख रही है आधि इसी चुल दो बार्ब लिखा दे लिए रख कर देता हूं एक रड़े रड़े के लौप में पता है कि छल ग्रीन बोल भी है जल ग्री माने देन एंटी क्लॉप में बता यालो और से यां कि दिख रहा है है दिकर एक ब्ला रहत gara लारा है यह रारा है याophy वोड क्याँ वरी रहा है णीडिनine Bei तो पहते हैं हैं नहीं कोई बत्चा तो इसे समझा कि दिया था यह तो यह संनダया ने ग्लॉब को शक्राइब किडिके घ्रीन सब्सक्राइब में रचार्ण कर दो घून दुमाद कर एससे था यह नोट्यूब है अगले दिन तुमने ऐसे डाल दी है तो अभी नोट्यों को चेंज पिये बीना किसी बीड को शफल किये करहा था अब मैंने सिर्फ क्छिरब का बीड इधर नहीं किया हुआ तो यह दोनों डिम Reach अलग नहीं हैं क्योंकि selonेशन कभी अछिवर को इफेक्ट नहीं कि क्या अब मतलब मैंने किसी वेड को शुफल गया कैमने यहां शी वाला और इदर किया, इदर किया, नहीं किया, सुमानिन क्या, चलब दिर को कहें रहा है, पहुरोई को जिए यहार लुआ आ ज्यूम घंणेटा से लुआगे बच्चे भाटे है सिर्फ को क्या कर दिया है रोटेट कर दिया बट अगर आप सोचो जैसे में पास अभी एक सर्कुलर रेंजमेंट था ये सर्कुलर रेंजमेंट था मालो सर्कल बच्चे बैठे हैं एक एक यलू बेठा है, एक ब्लेग वालो तो मैं गया हो क्हाना खा रहे हैं। तो मैं बच्चो को थोना उल्टा कर दूँगा, खाएंगे कहां से वह ? पज्चों को ल्ड अकर दोंगा निहीं किसे को माला ये सकता हैं इसको ऋल्टा निकार सकता हो इसको सर्कल को दोड़ा जार अए पूरी उमर्क नइशा नऎन आप ऐसे वी पहन सकते हैं सोचो और अगले दिन इसको कैसे पहन सकते हो आप सोचो कि अलग माला लेका हो, माला तो वही थी, खुश में नहीं, कब चेंज होगा बताओगे, जब आप ये वाला बीड, कोई भी बीड, मालो ए ग्रीन वाला बीड यहां से उठाओगे, यहां से उठाओगे, वो किसकी जब लगा दोगे, यह अलो की जगा, ना मेरे रेड के क्लोग में इसमें ग्रीन है, जो आपको शर्ण ना दिखे हैं हाथ से, पर एंटी क्लोग में क्या है, येलो है, मालो मुझे ये वाला बीड इदर लाना है, मतलब ग्रीन को इदर लाना है, और येलो को इदर लाना है, तो मेरा दिमाग क्या कहेगा, क्या मैं इ तो उसी एल्ग मेंट क्या खिए कि बताओं और यह विखे की बतायों में यहलो की जगा क्या जिल्ग और ब्लैक ब्लाइक की जल्ग में से वाथ की पर इसको गुमा लो तीसरी विटमन्ट आट विटा सकते हो, यह रड रेड है यहापे रखी अट आट आट ऑगे? ग्रीन और यहापे क्या आट आट ग्रीनध यीटमन्ट आट और जब आप इसको ऐसे गुमा तो भूट आट खो हो तो यह क्या आट ओ, रेड ये웃 इसंत़ है तो चुट रितिता कर ना रृड ग्रीन यौग पावा, है अब आमने किया कर दिया है छब्डीra कर दिए तो एác ब्राइब हुगा भी जब्राइब कर दो फ्राइब कर दो देंद बॉलेग रॉले 휴, तो उसको अर्रेंज्मेंट hier और कितने रहें मतलब आदे रहेंगे नहां की यहां का अंसर क्या थी पताओ गया फॉवर माईनस वन फेक्टोरियल लिए शेवेश तो यहां कितना एगा फॉर मैंनस वन वेंटोरियल इस क्यों अपाउंट डू कर्यों कितने कैसे आगे बताओ कि यादे केस कियो आधे केस पता हैं आफ केस किओ रहे ज़िए कोई पूछ ले क्योंकि विकॉज इसका रिजन ये करोगे कि विकॉज जो गार्लेंड होता है गार्लेंड का केस है नाइदर एंटी ग्लॉग नौफ पर इसकी डिरेक्शन नहीं होती हिस्वोच ना कोगी जो आपको कलोग में दिख रहा है, वो आप बिना शफल किये, अपने दिमाग से एंटी कलोग में ला सकते हो, सुचो, शफल इंग की जुरूद नी पड़ती है, पर जब बच्चे बैटए हो, तो आपको शफल करना पड़ेगा, एंटी कलोग से कलोग में ला देगी, स प्रोटेट करने कितने डिगरी से तीन साट डिगरी से वानेटी से तीन साट से गरोगे महीं आ जोगे सोचते रहे समझ रहे हो नहीं तो फार्मला लिक्वाजे रट नहीं चलो बाई